नमस्कार दोस्तों आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल इंस्टेंट जलकारी पर हर्दिक स्वागत है आज की वीडियो में बात करेंगे में स्टाफ नर्स की लिए टेस्ट होगें से इसके बारे में ठीक है दोस्तों इसके आप ओनलाइन रजिस्टेशन करना है आपको और इसके फों 15 अप्रैल 2023 से दो बज़े से लेके 16 माई 2023 तक आप इसको अप्लाइ कर पाएंगे ठीक है अगर ओप्सिल वेबसाइट की बात कर लिए यहाँ पर आप देख सकते हैं इस्ट्यूट ओफ किड़नी डीजिज एंड रिसर्स सेंटर सिविल होस्पिटल केमपेस असर कि टेटल व केंशी रहेंगी स्टाफ नर्स कि रहेंगी टोटल व केंशी शरीश रहेंगी स्टाफ नर्स कि अटिक है यहां पर आप देख सकते हैं ऑननली शीटिजन ओफ आप इंडिया कैन अप्लाइ यहां पर जो पी toughода इसके बारे बात कर लिए तर पोस्ट बाइड्स ड आस्थ बाइड इंडिया देन नर्सिंग काउंसिल से और चाहां से होगलोमा इन जी या टी Πैटेंड फोसां थे हो वोगिस यानि आपका इन रेकुन आड़ा देन ईर्सिंग काउंसिल्प्लाइट से सब्सक्राइब और एक्विलेट अंडर दा गुजरात नास मीड़ीज और हेल्ट डिविजन एक्ट इंसर्शा अधर टाइम और अप्लिकेशन यहां पर देख सकते हैं को जाएस दा बेसिंग नोलेज और कंप्यूटर अप्लिकेशन एच प्रिक्षा इन गुजरात सिविल सर्विस प्लाश बेसिक नोलेज होना चाहिए आपको कंप्यूटर अप्लिकेशन का ठीक है और इसमें अगर मैक्सिम में इसकी बात करें चालिस एर्ज है पेस्कल की बाउन तेजार दोस्तों से लेके बानवा हजार तिन सो है ठीक है इसके फूम आप ओनलाइन अप्लाई कर पाएंगे ठीक है जो भी केंडिट है वह इसको ओनल अप्लिकेशन फीर रहेगी इसके जो भी केंडिट्स है यहां पर आपको अप्लाई करने के लिए अब बात आती है इनिस्पेक्ट ओफ दा अडवर्टाइजमेंट और ओनलाइन एप्लिकेशन थ्रो यह वेबसाइट मैंने आपको बताया है विल बेक्सेटिट मैंने डेट आपको बता दिया 15 अप्लाई से 16 महीं तक अब तो 5 प्यम तक अप्लाई कर पाएंगे और दोस्तों जो भी केंडिट रखते हैं वो इसको अप्लाई कर सकते हैं मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में आज के लिए तना थेंकिए